कि ये तेक्सला मुजिंयम दे बाहर मजूदा और इते और जड़िया कंधारा थचीप इसाधी जोड़ी पॉंच जड़ी पांजही जार साल पराणी जड़ी जड़ी से घूड़ीक्षा वंद तुपे ऑगारा दे जड़ी में पॉठीया वगया हुए तरी अफूज की तिया गई है वा आउ तो आनो म्यूजियम दी तरीक दाज़े आउर बाकी जड़ी ते चीजा पर यह ओदे वाले नाल तो आनो दाज़े आउ अब टेक्सला म्यूजियम एथे ओजड़ी कंदारा तैजीब सीगी एदिया बाकियात रखिया गईया मूर्तिया वगयर और बरतन वगयर वा होर भी जड़ी यह काफी सारी चीजा वा टेक्सला म्यूजियम सेहाओ और तारीख के तालब इल्मों के लिए मुफीद मालूमात का हामिल है टेक्सला म्यूजियम रावलपिंडी की तेसिल टेक्सला में वाकिया है यह एक साइट म्यूजियम है और यह बन्यादी तोर पर कंधारा आर्ट पर मुझ्मिल है टेक्सला में कदीम तहजीब के असार मुझूद है यहां की साइट्स का तलूग 600 कबल मसी और 700 कबल मसी तारीख से है टेक्सला म्यूजियम का काम 1918 में शुरू हुआ टेक्सला म्यूजियम पाकिस्तान में 7 वी सदी के पहले से पत्थर बुदा के मुझस्मे का सबसे एहम और जामिया मुझमूआ में से एक है जराइ के मताबिक टेक्सला का म्यूजियम पाकिस्तान के खुबसूरत म्यूजियम में से एक है ये म्यूजियम सियाहों और तारीख के तालबे इल्मों के लिए मुफीद मालूमात का हमिल है म्यूजियम में इस शहर की कल्चर हिस्टरी से मतलिक नौधराथ ज्यादा तदाद में मजूद है टैक्सला एक तारीखी शहर है यहां से नौधराथ ब्रामद होने के असार मिलते हैं जिन में कंधारा स्टोन, गोल्ड, सिल्वर और जूलरी स्टोन, लिखाई का समान, डुमेस्टिक हाउस का समान, टौैलेट का समान और दूसरी एशिया शामिल है म्यूदियम में सजाए गए तमाम नौधरा टैक्सला की वादी से खुदाई के दुरान हासिल किये गए हैं म्यूदियम में तीन बड़े हाल है, मरकजी हाल निस्बतन बड़ा है इस हाल में दो चोटे चोटे कमरे भी हैं इस हाल के वस्त में मोहडा मराद में द्रियाफत होने वाले एक स्टूपा की नकर रखी है यह हाल पत्थर पर तराशीदा बुतों और पत्थरों से बनी हुई दीगर एशिया पर मुश्तमिल है जबके जनुबी हाल में दूसरी एशिया जिन में लोहा तांबा और पत्थरों से बनाई गई एशिया और आग में बने हुए मिटी के बरतन और खुलोनों की नमाईश की गई है मरकजी हाल के दो कमरों में सिक्के चांदी के बरतन जेवरात और एक सोई हुई सा जिन्दा की नकल मूरती है दूसरे कमरों में सोने के जेवरात है केंदे याजी बाग वगएरा कोई लगा हो यावा और ओ बजर्ग गाली सी करना चांदे लेकिन फिर भी मैं उननों के मैंगा जी मेरवानी अगर गालते कर दो पता नहीं की चीजा आहो हुई याजी एदा कोई असार ही या यह हजारों साल जीड़ा पराने वह स्टूपे अगरा और किला वगएरा जीड़ा वा एहने अगे चाल देयां अगे वित्वानु होड़ाने अगे टेक्सला आया और एज इते मैं मजूद आए धर्मा राजी का स्टूपा आए सब तो बड़ा है इना इबादत गाह सेगी और इते मूर्तियों वगएरा भी मजूद आए इते कमरे वगएरा भी मजूद आए और इते हाई तिक्र मूर्तियों वगएरा और बुद्मत ओधे धर्मा राजी का से पैर वगएरा जेड़ा वाओ बने हुए और वगए बाकी बाकियात भी एते मजूद आए तकरीबन दो हजार साल जेड़ा पराना है के हैवा अगर त जेड़ा दो हजार साल पराना सब तो बड़ा स्टूपा उन अदी बादत का जेड़ी सिक्यों सामने जेड़ा बात वानु नजर आ रहे है तो फोटोग्राफी करना मना वाँ वीडियो बनाना मना मां जेब फेर भी एस दबाव जूद आ रहे हैं चलो अगे चालते हैं के तो मजीद जेड़ा वीडियो दहाने और जेड़ा आगे वीड़ा तो अनु इस टूपे वगएरते दा विजट करवाने दर्माराजी का स्टूपा पाकिस्तान का बोदा स्टूपा जो टैक्सला केंट में वाक्या है मशहूर बक्षू दर्माराजी का एक युनानी था जि युनानी नो अबादियों में तबलीग के लिए टैक्सला बेजा जिसके नाम पर ये आज भी यादगार है धर्माराजी का टैक्सला में पहली बुदा खान का थी जो शोक ने बन्वाई ये एक अजीम जामिया धर्माराजी का थी जिसमें दुनिया बर से सेंक्रो तशनग कान इलम अपनी प्यास बुजाने के लिए आते थे बुदा बक्षो की यूनिवरस्टी धर्मा राजी का स्टूपा का शमार बरिसगीर की कदीम त्रीन स्टूपा में होता है अशोक के बाद 460 तक धर्मा राजी का आबोताप से इलम के मोती बखेरती रही जिसको हिनों ने हम करके बरबाद कर दिया और ये बरबादी सदियों पर मुहीद है किया बर्मा राजी का इलम की का आबादी से अशोपा है